आज के सिर्फ एक वीडियो के अंदर हम RCCB से जुड़े सारे सवालों के ऊपर बात करने वाले हैं। दोस्तों इस वीडियो के अंदर हम RCCB की जरूरत क्यों पड़ती है, RCCB को सेलेक्ट कैसे किया जाता है, मतलब आपके घर में आप RCCB लगाना चाहते हैं तो कितने की RCCB आपको लगानी है वो हम जानेंगे, RCCB का कनेक्शन कैसे करते हैं वो हम जानेंगे, RCCB को टेस्ट कैसे किया जाता है कि ये खराब या सही उसे भी जानेंगे। इसके अलावा एक सवाल यह भी आता है कि हमारे पास में अगर फोर पोल की RCCB है, जैसे कि आपको दिख रहा है वन टू थ्री फोर पोल की RCCB है, तो इस RCCB को क्या हम थ्री फेज की सप्लाई पर यूज कर सकते हैं, मतलब कि बिना neutral के भी यूज कर सकते हैं। तो इस तरीके के लगभग सभी सवालों का जवाब आपको सिर्फ आज के इस एक वीडियो में मिलने वाला है। तो बिना ज्यादा देर करे आज के इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। दोस्तों वीडियो के स्टार्टिंग में सबसे पहला सवाल सभी के मन में यही आएगा कि आखिरकार RCCB जरूरी ही क्यों है, RCCB को हमारे घरों में, हमारे इंडस्ट्री में लगाना क्या सच में इंपॉर्टेंट है या फिर नहीं। तो दोस्तों अगर मैं आपको RCCB इतनी ज्यादा जरूरी क्यों है इसे आसान शब्दों में बताऊं तो हम सभी घरों के अंदर पहले से MCB को लगाते आ रहे हैं। अब ये MCB जो हमारे घरों में लगाई जाती है, इस MCB का काम होता है हमारा जो भी घर में लोड लग रहा है, जो भी आपका उपकरण चल रहा है हमारी सप्लाई से, उस उपकरण को प्रोटेक्शन देना। मतलब कि कल को किसी कारणवश हमारा जो उपकरण है, जो भी हमारा लोड है, चाहे वो मोटर हो सकती है, ट्यूबलाइट हो सकती है, फैन हो सकते हैं, हमारी टीवी, एलईडी कुछ भी हो सकते हैं, तो जो भी हमारा वो उपकरण है उस उपकरण को सुरक्षा देना हमारा MCB का काम होता है। MCB से हमें दो मुख्य सुरक्षा मिलती है। पहली होती है ओवरलोड की। ओवरलोड का मतलब कि हमारा जो भी लोड है, जैसे कि कोई मोटर है, अगर वो हमारा किसी कारण ज़्यादा करंट लेने लग जाती है, वो ज़्यादा लोड लेने लग जाती है, तो उस केस में हमारी MCB खुद ट्रिप होकर हमारी मोटर को प्रोटेक्शन देती है। और दूसरा केस होता है हमारा शॉर्ट सर्किट। शॉर्ट सर्किट का मतलब कि हमारी जो सप्लाई है वो सप्लाई अगर आपस में टच हो जाती है, कोई शॉर्ट सर्किट हो जाता है, तो उस समय भी हमारी MCB हमें सुरक्षा देती है। लेकिन दोस्तों अगर हम RCCB की बात करें तो RCCB का मुख्य काम अर्थ लीकेज से या फिर इलेक्ट्रिकल शॉक से ह्यूमन को प्रोटेक्शन देना होता है। और यह ह्यूमन को जो प्रोटेक्शन देने की बात आती है, मतलब कि कभी हमें इलेक्ट्रिकल शॉक ना लगे, वह प्रोटेक्शन हमें MCB से नहीं मिल पाती। तो इसी वजह से हम सभी MCB के साथ में RCCB को भी लगाते हैं। लेकिन दोस्तों अब अगला सवाल ये आता है कि आखिरकार RCCB ह्यूमन को इलेक्ट्रिकल शॉक से प्रोटेक्शन कैसे देती है, मतलब RCCB किस तरीके से वर्क करती है, उसे भी हम फटाफट से जान लेते हैं। तो दोस्तों देखिए क्या होता है, जब भी हम हमारे किसी लोड को चलाते हैं, उदाहरण के लिए मान लीजिए ये हमारा कोई लोड है या मान लीजिए ये एक हमारी कोई मोटर है। अब दोस्तों जब भी हम हमारे इस लोड को चलाना चाहते हैं तो हम क्या करेंगे, इसके अंदर हमारी सप्लाई को जोड़ेंगे। अगर हमारी सिंगल फेज है तो हम एक फेज और एक neutral को जोड़ेंगे। अब दोस्तों जब भी हमने इसमें फेज neutral जोड़ा तो इस केस में क्या होगा, हमारा जो करंट होगा वो करंट हमारा इन वायर में से, जो हमने वायर जोड़े उस वायर में से फ्लो होगा। तो दोस्तों यह जो करंट हमारा इन वायर में से फ्लो हो रहा है उसी करंट को हमारी RCCB सेंस करती है और साथ में यह देखती है कि जो भी करंट वायर में से फ्लो हो रहा है वह कहीं अनबैलेंस तो नहीं है, मतलब कि जितना करंट हमारा लोड की तरफ जा रहा है उतना ही करंट वापस से आ रहा है नहीं आ रहा, इस चीज़ को हमारी RCCB सेंस करती है। और अगर किसी कारणवश जितना भी करंट हमारा वायर से जा रहा है उतना करंट वापस से नहीं आ रहा, कहीं ना कहीं करंट में अनबैलेंस हो रहा है, तो उसी समय RCCB उस करंट को सेंस कर लेती है और ऑटोमेटिक हमारी ट्रिप हो जाती है। तो दोस्तों अभी तक हमने RCCB क्या होती है, यह कैसे काम करती है, इसे लगाना क्यों जरूरी है, इन सभी के बारे में जान लिया है। लेकिन अब इसके बाद में हम RCCB जुड़े और भी कई सारे सवालों के ऊपर बात करेंगे। लेकिन दोस्तों मैं यहाँ पे बता दूं कि कई सारे लोग एक सवाल यह पूछेंगे कि आप RCCB कौन सी उपयोग कर रहे हो इस वीडियो को बनाने के लिए। तो यहाँ पर मैं एल एन टी की एक्सोरा रेंज की RCCB का उपयोग कर रहा हूँ। एल एन टी की RCCB के उपयोग करने के पीछे का रीजन ये है, जैसे कि मेरे पास में एक RCCB है जो कि 40 एम्पियर की है। अगर मैं इस RCCB को ओपन करूंगा तो ओपन करने के बाद में इनके बॉक्स में जो मुझे RCCB मिलेगी वह एक बबल पैकेट के अंदर मिलती है। इसके अलावा दोस्तों बॉक्स के अंदर मुझे एक टेस्ट सर्टिफिकेट भी मिल जाता है जो कि इस बात को बताता है कि यह जो प्रोडक्ट है, यह जो RCCB जो मेरे पास में आई है, यह कंपनी के द्वारा टेस्ट करके भेजी गई है। और साथ ही में दोस्तों यहाँ पर एक हमें मैनुअल इंस्ट्रक्शन भी मिल जाती है जिसकी मदद लेकर हम RCCB को अच्छे से डिटेल में समझ सकते हैं। अब दोस्तों इसके बाद में हम नेक्स्ट सवाल के ऊपर बात करते हैं कि आखिरकार RCCB को कैसे सेलेक्ट किया जाता है। तो दोस्तों RCCB के सिलेक्शन के टाइम सबसे पहली चीज जो आप सभी को ऑलरेडी पता है कि RCCB हमारी मुख्य दो टाइप में हो जाती है, जिसमें एक हो जाती है हमारी डबल पोल RCCB और दूसरी हो जाती है हमारी फोर पोल की RCCB. तो इसमें जब भी हमें कभी सिंगल फेज की सप्लाई के लिए RCCB को यूज करना है तो उस समय हम हमारी डबल पोल की RCCB को उपयोग करते हैं। इसके अलावा जब हमें थ्री फेज या फिर थ्री फेज प्लस neutral के लिए RCCB को उपयोग करना होता है तो उस समय हम हमारी फोर पोल की RCCB को उपयोग करते हैं। तो दोस्तों एक बार जब हमने RCCB को सेलेक्ट कर लिया कि हमें टू पोल की लगानी है फिर फोर पोल की लगानी है, इसके बाद में नेक्स्ट हम जब RCCB के रेंज के सिलेक्शन की बात करते हैं तो उस समय हमें मुख्य दो बातों का ध्यान रखना होता है। सबसे पहली हो जाती है हमारी रेटेड करंट। आखिरकार रेटेड करंट क्या होता है, तो सभी RCCB के ऊपर आपको यहाँ इस तरीके से देखने को मिल रहा है, जैसे ये RCCB हमारी चालीस एम्पियर की है। इसके बाद में अगर दूसरी RCCB को देखोगे तो यहाँ लिखा है ये 25 एम्पियर की है। इसके बाद में तीसरी RCCB हमारी 100 एम्पियर की है। तो दोस्तों यह जो एम्पियर लिखे हुए हैं ये हमारा रेटेड करंट होता है। जिस तरीके से आपको आपके MCB में देखने को मिल रहा है 125 एम्पियर, इसके अलावा दूसरी MCB में हमारा यहाँ पे 16 लिखा है, मतलब ये 16 एम्पियर के। यही सेम चीज़ हमारी RCCB में भी होती है। तो कितने रेटेड करंट की हम RCCB लाए, इसे सेलेक्ट करना काफ़ी ज़्यादा सिंपल है। अगर आपके पहले ही MCB लग रही है तो आप डायरेक्ट उस MCB के रेटेड करंट के अनुसार आपके RCCB को ला सकते हैं। लेकिन अगर आपके पास में MCB भी नहीं लग रही और आपको रेटेड करंट जानना है तो दोस्तों ऐसा होता है कि हमारा जो भी लोड हम हमारे इस circuit breaker के ऊपर जोड़ेंगे वह हम कितने एम्पियर का जोड़ रहे हैं उस करंट के अंदर हम मल्टीप्लाई कर देते हैं 1.25 का, और जो भी वैल्यू आती है एम्पियर की, जैसे अगर वो 19 एम्पियर आ गई या फिर हमारी 23-24 एम्पियर आ गई, तो जो भी हमारे इस एम्पियर रेंज के पास की circuit breaker होता है उस circuit breaker को हम ले आते हैं। जैसे उदाहरण के लिए अगर आपने पूरा टोटल किया आपका कितना एम्पियर घर का लोड है, उस लोड को टोटल करने के बाद में आपके पास में वैल्यू है 24 एम्पियर। तो हम क्या करेंगे, इस 24 के पास में कौन से एम्पियर की RCCB मार्केट में, तो हमने देखा मार्केट के अंदर हमारे पास में 25 एम्पियर की RCCB है, तो हम इस 25 एम्पियर की RCCB को लेके आ जाएंगे। तो दोस्तों इस तरीके से रेटेड करंट को तो हम सेलेक्ट कर लेंगे। अगर आपको डिटेल में रेटेड करंट के ऊपर जानना है तो इसके ऊपर मैंने ऑलरेडी डिटेल वीडियो बना रखा है, आप वीडियो के एंड स्क्रीन में जाके उस वीडियो को देख सकते हैं। इसके बाद में दोस्तों RCCB के सिलेक्शन में दूसरा पॉइंट आ जाता है हमारा सेंसिटिविटी रेंज को लेकर। मतलब कि आप सबसे पहले रेटेड करंट को तो देख लोगे कि आपको कितने रेटेड करंट की RCCB लेनी है, लेकिन इसके बाद में हम RCCB की सेंसिटिविटी रेंज को देखेंगे। ये सेंसिटिविटी रेंज क्या होती है, तो आप किसी भी RCCB को देखोगे ना दोस्तों, तो ये RCCB हमारी मुख्य तीन टाइप की सेंसिटिविटी रेंज में आती है। एक हो जाती है हमारी 30 मिली एम्पियर, दूसरी हो जाती है हमारी 100 मिली एम्पियर और तीसरी हो जाती है 300 मिली एम्पियर। तो अब सवाल ये उठता है कि हम कौन सी सेंसिटिविटी रेंज की RCCB हमारे लिए लाए। दोस्तों हम किस सेंसिटिविटी रेंज की RCCB को खरीदेंगे ये पूरा का पूरा हमारा डिपेंड करता है कि हम किस प्रकार के लोड पर RCCB को जोड़ रहे हैं। अगर हम सबसे पहले 30 मिली एम्पियर सेंसिटिविटी रेंज के RCCB की बात करें तो इसका मुख्य उपयोग ऐसी जगह पर किया जाएगा जहां पर हमारे लोड पर ह्यूमन का टच काफ़ी ज़्यादा है। मतलब कि हम हमारे घरों में 30 मिली एम्पियर की RCCB को ही लगाते हैं, क्योंकि हमें पता है कि हमारे घरों के अंदर जो भी हमारे लोड है, जैसे हमारे जैसे हमारा फ्रिज है, हमारी वॉशिंग मशीन है, मोटर है, इन सभी पर हमारा टच काफ़ी ज़्यादा बार रहता है। तो इसलिए घरों में हमेशा प्रेफर किया जाता है कि 30 मिली एम्पियर की RCCB को लगाएं। इसके बाद में दोस्तों बात आती है 100 मिली एम्पियर RCCB की कि इसको कहाँ पर लगाया जाता है। तो इसका उपयोग ऐसी जगह पर किया जाएगा जहां पर हमारा इनहेरेंट leakage current ज़्यादा होता है। अगर हम उदाहरण की बात करें तो यहाँ पर ज़्यादा डिजिटल डिवाइसेस लगे हुए हैं, जैसे कि डाटा सेंटर, IT park, वहाँ पर हम 100 मिली एम्पियर के RCCB को लगाते हैं, क्योंकि जो डिजिटल डिवाइसेस होते हैं उसके अंदर कुछ ज़्यादा मात्रा के अंदर leakage current रहता है। तो इसलिए प्रेफर किया जाता है कि जहाँ पर ज़्यादा डिजिटल डिवाइस का उपयोग हो रहा है वहाँ पर हम 100 मिली एम्पियर सेंसिटिविटी रेंज के RCCB को लगाएं। इसके अलावा दोस्तों 100 मिली एम्पियर के RCCB का उपयोग हमारी इंडस्ट्री में भी आप कई बार देखोगे। इंडस्ट्री के अंदर कई सारी हमारी जो पुरानी मशीन्स होती है, जैसे कि हमारी पुरानी वेल्डिंग मशीन हो गई, हमारी कटिंग मशीन हो गई, तो दोस्तों ये जो मशीनें होती है इसके अंदर भी हमारा इनहेरेंट leakage current काफ़ी ज़्यादा होता है। तो ऐसी जगह पर भी 100 मिली एम्पियर की RCCB को ही प्रेफर किया जाता है। अब इन दोनों के बाद में दोस्तों हमारी 300 मिली एम्पियर सेंसिटिविटी रेंज की RCCB आ जाती है कि इसका कहाँ उपयोग करते हैं। तो दोस्तों इसका उपयोग हमारी फायर प्रोटेक्शन के टाइम किया जाता है। इसके अलावा जहाँ पर भी हमारे हैवी इक्विपमेंट लग रहे हैं इंडस्ट्री के अंदर, वहाँ पे भी आप फिर के RCCB को ही लगा हुआ देखेंगे। तो दोस्तों अभी तक हमने RCCB से जुड़े हुए कई सारे सवालों के ऊपर इस वीडियो में बात करी है, लेकिन इनके अलावा भी हम मुख्य 2 से 3 पॉइंट्स और देखेंगे जो कि आपके काफी ज्यादा काम आएंगे। सबसे पहली चीज तो हम ये देखेंगे कि आखिरकार ये जो RCCB होती है, ये RCCB सही है या फिर खराब है, इसे हम कैसे टेस्ट करते हैं। और साथ ही में एक और सबसे बड़ा सवाल, क्या हम 4 पोल की RCCB को बिना neutral के उपयोग कर सकते हैं या नहीं कर सकते। तो दोस्तों सबसे पहले हम हमारी इस RCCB को टेस्ट करते हैं। इसके लिए हमने क्या किया, इस RCCB को यहाँ से रेड फेस और यहाँ से neutral दोनों लाके इसमें कनेक्ट कर दिए। यह जो रेड फेस और neutral हम लेके आए, ये हम हमारे MCB के आउटपुट से लेके आए हैं। तो आप यहाँ पे देख सकते हो कि RCCB के अंदर हमारा यहाँ पे फेस आ गया है और दूसरी साइड हमारा neutral आ गया है। इसके बाद में दोस्तों हमने क्या किया, इस RCCB के आउटपुट से हमने यहाँ पे एक लैंप को, हमारे एक बल्ब को कनेक्ट कर लिया। अब दोस्तों इतना होते ही हमारे RCCB के कनेक्शन तो पूरे हो गए। अब हम इस RCCB को टेस्ट करना देखेंगे। तो अब जैसे ही हम हमारी इस RCCB को ऑन करते हैं, हमारा ये लोड, हमारा ये लैंप ऑन हो जाता है। अब इसके बाद में दोस्तों जैसा कि मैंने आपको बताया था कि आखिरकार RCCB कैसे काम करती है, हमारी RCCB जो हमारे ये वायर है, इन वायर में कितना करंट फ्लो हो रहा है उसको सेंस करती है और देखती है कि हमारे इन दोनों वायर में जो करंट है वो करंट की वैल्यू सेम तो है ना, कहीं उसमें कोई अनबैलेंस तो नहीं है। और अगर करंट की वैल्यू अनबैलेंस होगी तो ये RCCB ऑटोमेटिक ट्रिप हो जाएगी। तो दोस्तों अभी हम क्या करते हैं, हम एक मैनुअली फॉल्ट को क्रिएट करते हैं, मतलब कि हमारे इन दोनों वायर में जो करंट फ्लो हो रहा है उसमें हम अनबैलेंस कराते हैं। तो दोस्तों इसके लिए मैं यहाँ पे आपके सामने एक अर्थिंग पॉइंट को लेके आया हूँ। यह जो आपको एक्सटेंशन बोर्ड दिख रहा है, इसके अंदर हमें पता है जो टॉप का पॉइंट होता है इसमें हमारी अर्थिंग आ रही होती है। मैं क्या करूंगा, हमारे जो RCCB के आउटपुट में जो neutral मिल रहा है इस neutral को हमारे अर्थ के साथ में टच कराऊंगा, मतलब कि हमारे leakage current को फ्लो कराऊंगा। और आप देखेंगे कि जैसे ही मैं ऐसा करता हूं हमारी RCCB तुरंत ट्रिप हो जाती है। तो दोस्तों इससे क्या पता चला, हमारी जो ये RCCB है, इस RCCB में जो हमारे दोनों वायर है, इन दोनों वायर के करंट को हमेशा मेजर किया और जैसे ही करंट में थोड़ा सा भी चेंज आया, क्योंकि अभी हमने neutral को अर्थ के साथ शॉर्ट किया, तो इससे क्या हुआ, हमारा कुछ करंट अर्थिंग में चले गया। तो इससे RCCB को साफ पता चल गया कि कहीं ना कहीं कुछ लीकेज हो रहा है और इस तरीके से RCCB ने हमारे सर्किट को बंद कर दिया, ऑटोमेटिक ट्रिप हो गए। अभी दोस्तों जो हमने neutral के साथ में देखा अर्थिंग के साथ शॉर्ट करके, तो हमारी RCCB ट्रिप हो गई। सेम चीज दोस्तों अगर मैं यहाँ पे फेस के साथ में भी करूंगा ना तो भी हमारी RCCB ट्रिप होगी। मतलब RCCB को मतलब नहीं है किसी भी चीज से कि हम कहाँ लीकेज कर रहे हैं, किस वायर में लीकेज हो रहा है। RCCB बस हमारे आउटपुट में जो वायर निकल रहे हैं इन वायर के करंट को हमेशा सेंस करती है और अनबैलेंस को देखकर ऑटोमेटिक ट्रिप होती है। तो अभी हम इसको प्रैक्टिकली देख ही लेते हैं। मैं यहाँ पर हमारा फेस वायर में इधर पॉइंट को डालता हूँ और इस फेस वायर को ले जाके हमारे अर्थ से शॉर्ट कर देता हूँ और जैसे ही मैं इसे शॉर्ट करूंगा हमारी जो RCCB है ये RCCB तुरंत ट्रिप हो जाती है। तो दोस्तों इस तरीके से हमने देखा कि RCCB कैसे काम कर रही है या नहीं कर रही। लेकिन दोस्तों मैं आपको एक बात बता दूं कि मैं आपको कभी भी रिकमेंड नहीं करूंगा कि आप RCCB को इस तरीके से टेस्ट करें। RCCB को टेस्ट करने के लिए हमारे RCCB के ऊपर यहाँ पर एक बटन दिया होता है, तो जैसे ही आप आपके इस टेस्ट बटन को दबाएंगे आपकी RCCB ट्रिप हो जाएगी। और अगर ये उस समय ट्रिप नहीं होती इस बटन को दबाने के बाद भी, तो इसका मतलब है हमारी RCCB खराब हो चुकी है। दोस्तों यहाँ पर एक बात का और ध्यान रखिए कि अगर आपने आपकी RCCB को हमारी सप्लाई से नहीं जोड़ रखा तो उस समय आप आपके RCCB के टेस्ट बटन को दबाओगे भी ना तो भी आपकी RCCB जो है वो ट्रिप नहीं होगी। तो आप इस बात का ध्यान रखिए कि जो टेस्ट बटन होता है ये उसी समय काम करता है जब हमारी सप्लाई RCCB से कनेक्टेड होती है। तो आप जब भी ये टेस्ट बटन से RCCB को चेक करेंगे, ये उसी समय करेंगे जब हमारी RCCB लाइव सप्लाई से कनेक्ट है। इसके अलावा दोस्तों इस एल के RCCB पर आपको एक और चीज़ साफ लिखी हुई दिख रही होगी, ये यहाँ पे लिखा हुआ है टेस्ट वंस ए मंथ, मतलब कि हमारा जो ये टेस्ट बटन होता है जिससे हम RCCB को चेक करते हैं कि ये हेल्दी कंडीशन में है या नहीं, इससे महीने में एक बार आपको ज़रूर चेक करना है। तो यह काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है जिसे आपको फ्यूचर में हमेशा याद रखना है। तो दोस्तों हमने कई सारे सवालों के जवाब इस वीडियो के अंदर दिए, लेकिन आखिरी के अंदर हम एक और सवाल का जवाब यह देंगे। कई लोगों के मन में ये क्वेश्चन रहता है, क्या हमारे पास में अगर फोर पोल की RCCB है तो क्या मैं इस फोर पोल की RCCB को बिना neutral के यूज कर सकता हूं या नहीं कर सकता। मतलब कि मैं सिर्फ यहाँ पर रेड येलो ब्लू फेस दूंगा और आउटपुट में रेड येलो ब्लू फेस निकाल के हमारी मोटर को चलाऊंगा, तो क्या यह RCCB leakage current होने पे ट्रिप होगी या नहीं होगी। तो दोस्तों इसका जवाब बिल्कुल यस है। आपकी जो RCCB होती है फोर पोल की, ये बिना neutral के भी प्रॉपर वर्क करती है। क्योंकि दोस्तों जैसा कि मैंने आपको पहले भी बताया कि हमारी जो RCCB होती है यह हमारे अनबैलेंसिंग करंट को सेंस करके काम करती है, ट्रिप करती है। तो अगर हमारे R Y B three phase से आपने यूज किया तो हमारे उन तीनों फेज के अंदर अनबैलेंस करंट है या नहीं, उस चीज़ को ही RCCB सेंस करके आपको प्रोटेक्शन देगी। तो आप इस मिथ को पूरी तरीके से दिमाग से क्लियर कर लीजिए कि फोर पोल की RCCB बिना neutral के नहीं चलती है। तो दोस्तों उम्मीद करता हूं कि इस वीडियो के अंदर मैंने आपके RCCB से जुड़े सारे सवालों के जवाब अच्छे से दिए होंगे, लेकिन अभी भी आपके कुछ सवाल रह गए हुए हैं तो आप मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हो। मैं जल्दी एक और डिटेल वीडियो RCCB के ऊपर बनाने वाला हूं, उसके अंदर आपके सवाल को मैं जरूर कवर करूंगा। तो दोस्तों आज के वीडियो में सिर्फ इतना ही। आपको वीडियो कैसा लगा प्लीज वीडियो को लाइक करके जरूर बताएं। अगर आपका कोई भी सवाल इस वीडियो के प्रति या फिर इलेक्ट्रिकल, आप मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। इलेक्ट्रिकल वीडियो पसंद करते हैं आज हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।